Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे YouTube channel JR tutorials में। तो दोस्तों, जैसे कि हमने आपसे प्रॉमिस किया था कि हम आपके लिए LMR यानी लास्ट मोमेंट रिवीजन सीरीज की शुरुआत करेंगे। जो हमारे छोटे स्टैंडर्ड के बच्चे हैं, जैसे कि सिक्स सेवन एट नाइन्थ के बच्चे हैं, उनके लिए हम लॉन्च कर चुके हैं कि यार हम आपके लिए जो भी चैप्टर्स आपके फाइनल एग्जाम्स में आएगा उसके हम लोग रिवीजन कराएंगे। तो बहुत सारे वीडियोस जो होंगे वो आपको प्रीमियर फॉर्म में मिलेंगे, लाइव जैसा दिखेगा, लेकिन कुछ वीडियो ऐसे भी होंगे जो हम लोग लास्ट मोमेंट पे आपको लाइव करवाएंगे जब आपके एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे। लेकिन अभी जो भी वीडियोस हम करा रहे हैं ये आप लोग के लिए टाइम कंज्यूमिंग है, यानी कि टाइम सेविंग है, not time consuming, time saving है, क्योंकि यार लगभग हम बनाएंगे 20 मिनट 25 मिनट के वीडियो और उसमें आपको हर एक चैप्टर का फास्ट फास्ट रिवीजन करा देंगे, तो ताकि कोई भी बच्चा अगर चैप्टर चैप्टर वाइज पढ़ रहा है ना, तो ये वीडियोस देखने के बाद उसका इतना अच्छे तरीके से रिवीजन आ जाएगा कि उसको हर टॉपिक याद आ जाएगा कि कैसे कैसे करना है। ठीक है, तो आज मैथ्स लेकर आया हूं नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए। वैसे ही आप लोग के लिए बीच बीच में साइंस आता रहेगा, बाकी स्टैंडर्ड के लिए भी आता रहेगा। तो बस एक रिक्वेस्ट मैं आप सभी स्टूडेंट से करना चाहता हूं कि जिस प्रकार हमने तीन साल आपके लिए कंटिन्यूस मेहनत करके पूरा का पूरा सिलेबस आप सभी स्टैंडर्ड के सभी सब्जेक्ट के स्टूडेंट्स के लिए अपलोड करके रखा है, ताकि यार आप जब चाहे, जब भी आपको मन करे, रात को 12 बजे, रात को 4 बजे या फिर सुबह के 6 बजे, आप जब चाहे वो वीडियो को सर्च करके ढूंढ के आराम से बैठ के पढ़ाई करके अपना कंसेप्चुअल नॉलेज क्लियर कर सको और प्रैक्टिस कर सको। ठीक है, तो इसीलिए हम इस LMR वीडियो को लेकर आए ताकि आप लोग को रिवीजन भी हम करवा सके। तो बस एक रिक्वेस्ट ये है आपसे, क्या रिक्वेस्ट है कि यार अपने सभी दोस्तों को, चाहे वो सिक्स सेवन एट नाइन्थ के हो या फिर इलेवंथ के हो, टेंथ के लिए तो हर चीज आ ही रहा है, ट्वेल्थ का एग्जाम भी खत्म हो गया, बोर्ड एग्जाम, तो यार जितने भी स्टूडेंट आपके दोस्त में है, पहचान में है, रिलेटिव्स में, सबको अपने मुंह से अपने इस वीडियो का लिंक को सबको शेयर करो और सबको बता दे कि JR Tutorials पे यार बहुत बेहतरीन तरीके से रिवीजन चल रहा है। टेंथ स्टैंडर्ड का तो एकदम फाड़ के रखा हुआ है और बाकी जो स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स है उनके लिए भी जबरदस्त तरीके LMR last moment revision series आ चुका है। ठीक है, तो just for your information again बताना चाहूंगा कि हमने पूरा का पूरा डिटेल्ड चैप्टर बाय चैप्टर हर एक प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करवा के आप लोग के लिए अपलोड किया हुआ है। तो अगर आप चाहते हो कि आप डिटेल में पढ़ाई करो, यानी कि ये तो रिवीजन है, अब रिवीजन का मतलब क्या होता है, फास्ट फास्ट पढ़ाना, तो ये जो भी है इसमें मैं कुछ कुछ एग्जांपल्स लाया हूं और सबको फास्ट फास्ट तरीके से मैं आपको सॉल्व करा के दूंगा। लेकिन आप डिटेल्ड प्रॉपर बाय प्रॉपर यानी कि चैप्टर बाय चैप्टर पढ़ना चाहते हो, lecture by lecture, topic by topic, example by example पढ़ना चाहते हो, तो आप हमारे डिटेल वीडियो देख सकते हो। कहां से मिलेगा, बस सर्च कर लेना, क्या नाम है, जैसे ये चैप्टर पढ़ना है आपको तो सर्च करो कि '9th Maths 1 यानी 9th algebra chapter 5 ratio and proportion by JR Tutorials, आपको हमारे लेक्चर वीडियो इस चैप्टर के जो हमने पढ़ाया हुआ लेक्चर वीडियो है वो आपको मिल जाएगा। मुश्किल से एक डेढ़ घंटा दो घंटे में आपका पूरा एक चैप्टर कंप्लीट हो सकता है और पूरा प्रैक्टिस करोगे तो डेफिनेटली आग लगा दोगे एग्जाम में, इतना मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूं। ठीक है, समझ में आ गया तो जरूर से आप लोग अपने दोस्तों को बता दोगे। मेरा बताने का मकसद पूरा होता है। अब मैं शुरुआत करूंगा डायरेक्ट वीडियो की, लेकिन अगेन इंस्टाग्राम पे कनेक्ट हो जाओ, टेलीग्राम पे जो हमारा चैनल है जिसका नाम है JR Tutorials, बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि वहां पे और दो चार लोगों ने फेक अकाउंट बना के JR Tutorials के नाम पे रखा हुआ है, लेकिन जिसके 37,000 सब्सक्राइबर है वहां पे आपको दिखेगा तो वो ओरिजिनल है, वो हमारा है, जिसमें हम आपके लिए लिंक्स एंड काफी कुछ पीडीएफ या फिर कुछ भी रहता है तो हम प्रोवाइड करते हैं। तो जरूर से जाके सर्च करके ज्वाइन कर लेना या फिर लिंक DESCRIPTION में दिया हुआ है, ठीक है। और एप्लीकेशन जिन्होंने डाउनलोड नहीं किया कर लो यार, बहुत सारी चीजें फ्री में डाल के रखी है वहां पे, तो कर लो, ठीक है। चलो शुरुआत करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग आएंगे प्रैक्टिस सेट इस चैप्टर का 4.1 के कुछ एग्जांपल जो मुझे लगता है इंपॉर्टेंट भी है और आप लोग को ये सब चीज जानना होगा तो फटाफट रिवीजन हो जाएगा। तो चलिए शुरुआत करेंगे, देखेंगे फटाफट से रिवीजन। तो देखो सबसे पहले क्या बोल रहा है, find the reduce form. Question कभी कभी आता है, आपको दो नंबर्स दिए रहेंगे और आपको बोलेगा इसका रिड्यूस फॉर्म निकालो। रिड्यूस फॉर्म मतलब क्या होता है, बहुत सिंपल सा फंडा होता है। जैसे ये 72 लिखा हुआ है, ठीक है, अब ये 72 है और ये जो है आपका 60 है। तो इसको अगर हम लोग रिड्यूस फॉर्म में बनाने की कोशिश करें तो पहले तो इन दोनों को Ratio में ले लो, क्योंकि चैप्टर का नाम ही Ratio and Proportion है, करेक्ट। अब इन दोनों को Ratio में ले लो, मतलब 72 है और दूसरा 60 है, तो 72 को Ratio में ले लिया 60 के, तो 70 अपॉन 72 अपॉन 60 हो गया। अब मुझे एक बात बताओ, ऐसा नंबर सोचो, ऐसा नंबर सोचो जिसका हम लोग फैक्टर बना सके और वो 72 के टेबल में भी आ जाए और 60 के टेबल में भी आ जाए। तो सोचो, देखो अब आप आपने अगर टेबल अच्छे से पढ़ा हुआ है, लाइक 1 से लेके मतलब 2 से लेके आपको 20 तक के टेबल अच्छे से लर्न है ना, तो आप समझ जाओगे 12 के टेबल में, 12 के टेबल में 72 भी आता है, 12 के टेबल में 60 भी आता है। तो अगर आप देखोगे तो 12 मल्टीप्लाई बाय 6, 12 6 72 होता है और नीचे 12 5 60 भी होता है, ठीक है। तो मतलब 12 6 72 इसका फैक्टर लिख दिया, नीचे 60 का 12 5 50 लिख, 12 5 60 लिख दिया, मतलब ये हो गया। अब आप देखोगे ऊपर नीचे दोनों 12, तो ये कैंसिल हो जाएंगे, 12 और ये 12 कैंसिल, तो क्या बचेगा 6 और 5। अब ये और छोटा हो सकता है कि नहीं हो सकता है, तो छोटा मतलब क्या, रिड्यूस फॉर्म, वही तो करने वाला था। तो 6 अपॉन 5, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो 6 Ratio, अरे हो जाए यार, 6 Ratio 5, इस प्रकार से भी लिख सकते हो, ठीक है। तो 6 अपॉन 5 यानी 6 Ratio 5, ये आपका रिड्यूस फॉर्म है, किसका, 72, 60 का। This is your final answer. तो ऐसे कई सारे आप लोगों को बड़े बड़े नंबर, छोटे छोटे नंबर्स दिए रहेंगे, बस आपको क्या करना है, दिमाग लगाना है और सोचना है कि किस प्रकार से आप कुछ कैंसिल कर सकते हो, छोटा बना सकते हो। तो 72 और 60 को मैंने छोटा बना दिया 6 अपॉन 5। देखो 72 अपॉन 60, 6 अपॉन 5, दोनों का मतलब सेम ही है, ठीक है। इस प्रकार से करना है। फिर देखो और भी कुछ क्वेश्चन है हमारे पास, इसको भी रिड्यूस फॉर्म कर दो। 5 लीटर है, 2500 ml है। अब सबसे पहले तो ना यूनिट्स देखना होता है, ये लीटर में है, ये ml में है, ठीक है। तो आप एक चीज जानते हो कि एक लीटर में, एक लीटर में 1000 ml होता है, ये आप जानते हो। तो सबसे पहले कोई भी चीज आ सकता है, करेंसी का आ सकता है, रुपीज और पैसे का आ सकता है, टाइम का, आवर और सेकंड का आ सकता है, आवर और मिनट का आ सकता है। ऐसे कई सारी चीजों के ऊपर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। मैंने चैप्टर जब पढ़ाया था तो आप लेक्चर बाय लेक्चर जाके देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा हर एक चीज डिटेल में। लेकिन यहाँ पे तो कुछ कुछ एग्जाम्पल सॉल्व करा सकता हूँ, क्योंकि LMR का मतलब क्या होता है, लास्ट मोमेंट रिवीजन, ताकि मैं रिवाइज करा सकूं आप लोग को। यही चीज होता है ना, revision nothing but what. 5 litre लिखा हुआ है तो 5 लीटर, अपॉन 2500 ml, ठीक है, 2500 मिलीलीटर। अब मुझे पता है कि एक लीटर का मतलब हजार एमएल होता है, तो पांच लीटर का मतलब कितना हो जाएगा, 5000 मिलीलीटर। तो मैंने लिख दिया फाइव लीटर के बदले क्या लिख दिया, 5000 मिलीलीटर लिख दिया, और नीचे कितना है, 2500 मिलीलीटर है, 2500 मिलीलीटर है। समझ में आ रहा है कि नहीं? इसको थोड़ा साइड में सरका देता हूं मैं, थोड़ा साइड में सरका देता हूं, दिख रहा है आपको? अब अब यहां पे आप देखो एमएल एमएल कैंसिल हो जाएगा, और यहां पे 5000 में से दो जीरो कैंसिल, दो जीरो कैंसिल, 50 अपॉन 25 बचेगा। तो 50 अपॉन 25 यानी कि 25 वन 25, 25 टू जा 50, तो यहां पे आ जाएगा 2, यहां पे आ जाएगा 1, तो आपका Ratio क्या आ गया, टू Ratio वन, करेक्ट है। पांच हजार डिवाइड बाय पच्चीस सौ मतलब दो आ गया ना, तो टू ऊपर नीचे वन, तो two is to one, two upon one या फिर टू इज टू वन, आप इस तरीके से लिख सकते हैं। तो हमने रिड्यूस कर दिया, तो पांच लीटर और पच्चीस सौ एमएल का जो Ratio बन रहा है रिड्यूस वाला, वो क्या बन रहा है, टू इज टू वन. तो इस प्रकार से आपको करना है। समझ में आ गया? बहुत सिंपल फंडा है, बहुत सिंपल फंडा, ठीक है, क्लियर है। ऐसे ही क्वेश्चंस आएंगे आपके एग्जाम्स में, तो आप लोग को आराम से सॉल्व कर लेना है, कोई दिक्कत की बात नहीं। करेंसी जो भी हो वो करेंसी को मैच कर लेंगे आप लोग, बस कन्वर्ट करना है, कोई भी करेंसी हो या फिर कोई भी यूनिट हो, आपको बस मैच करना है और उसको कन्वर्ट करके लिख लेना है, ठीक है। <coughs> हाँ, और बीच बीच में थोड़ी बहुत मेरे को खांसी आएगी दोस्तों, तो प्लीज माफ कर देना, क्योंकि जैसे मैंने बताया था कि मेरा गला ऑलमोस्ट जो है ना लेक्चर लेने के कगार पे नहीं है, ठीक है। बहुत सारी चीजें, बहुत सारे डॉक्टर ने भी मेरे को, मैंने जब चेकअप कराया तो उन्होंने बोल दिया कि आप लेक्चर ज्यादा मत लीजिए, ठीक है। तो मैं कोशिश करता हूं कि मैं कम लूं, जैसे कि आप जानते भी होंगे मैं थोड़ा कम लेता हूं, क्योंकि ऑलरेडी मैंने दो साल कड़ी मेहनत की और रोज पांच पांच छह छह वीडियो बना बना के ना मैंने अपना मैंने अपना गला जो है ना वो थोड़ा खराब कर लिया है, ठीक है। इसके लिए मैं थोड़ा कम बोलने की कोशिश करता हूँ, लेकिन यार पढ़ाना तो पड़ेगा ही मेरे को, ठीक है। आने वाले समय में एक दो साल के अंदर हम क्या करेंगे कि हम पूरी टीम बना लेंगे जो आप लोग को ज्यादातर पढ़ाएंगे, ठीक है। और सब चीजों को मैं देखूंगा, मैनेज करूंगा, बहुत सारी चीजों को हम लोग ये करेंगे, लेकिन आप लोग का उसमें सपोर्ट चाहिए दोस्तों। ये आप लोग का बहुत ज्यादा बड़ा फ्यूचर प्लानिंग मैंने सोच के रखा है हमारे JR Tutorials पे, तो प्लीज साथ देना दोस्तों, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक्सप्रेस परसेंटेज इंटू Ratio, अब ये परसेंटेज दिख रहा है, इसको Ratio बनाना है, कैसे बनाओगे मुझे एक बात बताओ। 6.25 जो है इसको अगर ये परसेंटेज में है, इसको Ratio बनाना है, तो मैं क्या कर सकता हूं, 6.25 को मैं क्या कर सकता हूं दोस्तों मुझे बताओ, 6.25 को हम लोग अगर Ratio बनाना चाहते हैं परसेंटेज वाला, ठीक है, तो मैं क्या कर सकता हूं, परसेंटेज का मतलब होता है अपॉन 100, मतलब 6.25 अपॉन 100, ठीक है, क्योंकि कोई भी परसेंटेज को Ratio बनाने के लिए हमको क्या करना पड़ता है, एक परसेंटेज, मतलब परसेंटेज का मतलब क्या होता है अपॉन 100 ना। जैसे मेरे को मालूम है कि मेरे को 80% आया, तो 80% किसमें से आया, 100% में से आया, तो 6.25 अपॉन 100, ठीक है। अब ये 6.25 को मैं कैसे लिख सकता हूं, 6.25 ये नीचे 100 है। अब मैं क्या करता हूं, ये 6.25 मुझे मजा नहीं आ रहा, तो पॉइंट के बाद दो नंबर है, तो इसको अगर मैं 100 से मल्टीप्लाई करूं और नीचे भी 100 से मल्टीप्लाई करूं तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, 625 हो जाएगा, और नीचे कितना हो जाएगा, 1000 मल्टीप्लाई बाय 1000, मतलब सॉरी 100 मल्टीप्लाई बाय 100 यानी कि 10000, बराबर 10000 हो गया। समझ में आया? तो 625 अपॉन 10000। अब इसको मैं कुछ कैंसिल आउट कर सकता हूं क्या, देखो कैंसिल कैसे कर सकता हूं, ट्वेंटी फाइव के टेबल में 25, 25 जा 625 होता है, और 25 के टेबल में 25 फोर जा 100 और 0 0, मतलब कितना बच रहा है, 25 अपॉन फोर हंड्रेड नहीं, फोर हंड्रेड है ना, हाँ, पच्चीस अपॉन फोर हंड्रेड बच रहा है। अब ट्वेंटी फाइव के टेबल में आप देखो ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव होता है, ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव अगेन पंद्रह बचा और वन फिफ्टी हो गया, तो वन फिफ्टी मतलब ट्वेंटी फाइव सिक्स जा, तो ये कितना हो जाए वन अपॉन सिक्सटीन आ रहा है, यानी कि Ratio क्या बनेगा one ratio sixteen. This is your final answer. कितना सिंपल है बताओ, है कि नहीं दोस्तों? यही फंडा है दोस्तों, कुछ नहीं, कुछ नहीं है ये जो लोगों को लगता है कि हार्ड है लेकिन कुछ नहीं होता है, ये बहुत सिंपल होता है। और ये पूरा डिटेल में तो हमने चैप्टर में भी पढ़ाया हुआ है, आप लोग को ये चीज बहुत ईजी लग रहा होगा, फटाफट से देख लेना। नेक्स्ट है यहाँ पे convert the ratio into percentage, ये दिया हुआ इसको परसेंटेज बना दो फटाफट। परसेंटेज कैसे बनाओगे, परसेंटेज कैसे बनाओगे, देखो fifteen upon, fifteen ratio twenty five दिया हुआ है, तो फिफ्टीन अपॉन ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब इसको परसेंटेज बनाना है, कैसे बनाओगे? कोई भी चीज को परसेंटेज बनाने के लिए हम लोग मानना पड़ेगा is equal to x percent, ठीक है। तो हम लोग ऐसा मान लेते हैं, सबसे पहले ऐसा मान लेते हैं कि लेट फिफ्टीन Ratio ट्वेंटी फाइव जो होगा वो एक्स परसेंट होगा, मुझे पता नहीं कितना परसेंट होगा, तो मैं इसको लिख सकता हूं अपॉन में फिफ्टीन Ratio ट्वेंटी फाइव को मैं फिफ्टीन अपॉन ट्वेंटी फाइव लिख सकता हूं और एक्स परसेंट को मैं एक्स अपॉन हंड्रेड लिख सकता हूं। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, क्या हो जाएगा fifteen hundred will be equal to twenty five x, ठीक है। देयरफॉर, देयरफॉर क्या हो जाएगा, x will be equal to what, fifteen hundred divide by twenty five कर लो, ट्वेंटी फाइव वन ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव सिक्स वन फिफ्टी और जीरो, तो एक्स आपका कितना आ गया सिक्सटी, मतलब परसेंटेज कितना आ गया सिक्सटी परसेंट। खत्म कहानी। आपको क्या करना था, पंद्रह फिफ्टीन Ratio ट्वेंटी फाइव को परसेंटेज बनाना था, बना लिया आपने। फिफ्टीन Ratio ट्वेंटी फाइव का मतलब कितना है सिक्सटी परसेंट, खत्म कहानी। कितना सिंपल था। तो ऐसे क्वेश्चन से आएंगे आपको, अलग अलग टाइप के रेशियोज दिए रहेंगे, उसको परसेंटेज बनाना है। कैसे बनाना है, मान लो कि वो एक्स परसेंट है, एक्स अपॉन हंड्रेड हो जाएगा, उसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके इक्वेट कर दो, यानी आपका कैलकुलेशन के करके आपका आंसर जो है वो आ जाएगा। समझ में आ गया? तो ऐसे क्वेश्चंस आपको देखने मिल जाएंगे इस प्रैक्टिस सेट में से। और भी कई सारे एग्जाम्पल है, जैसे ratio of present age of Rehana and mother is two is to seven. तो सबसे पहले मान लो कि लेट the present age, ठीक है, of Rehana and her mother, ठीक है, कॉमन मल्टीपल लेना पड़ेगा, टू इज टू सेवन दिया है, मतलब हम मान लेंगे two x and seven x, हमने एक्स कॉमन मल्टीपल मान लिया। तो टू एक्स जो होगा वो रेहाना का प्रेजेंट एज होगा और मदर का कितना होगा सेवन एक्स होगा करंटली प्रेजेंटली। फिर आफ्टर टू इयर्स क्या बोल रहा है, आफ्टर टू इयर्स, देखो यहाँ पे word after two years, after two years the ratio of their age will be one is to three, ठीक है, मतलब दो ईयर के बाद। अब दो ईयर के बाद मुझे बताओ, दो ईयर के बाद जो रेहाना है उसका एज टू एक्स जो पहले था, तो दो ईयर के बाद क्या हो जाएगा टू एक्स प्लस टू हो जाएगा, ठीक है। रेहाना का age two x plus two हो गया और मदर का जो एज सेवन एक्स था वो क्या हो जाएगा सेवन एक्स प्लस टू, तो सेवन एक्स प्लस टू हो गया। और ये दोनों का जो Ratio है, देखो after two years the ratio of their age, मतलब ये रेहाना का ये मदर का, तो दोनों का जो Ratio है वो किसके बराबर है वन is to three के बराबर है। हो गया, मिल गया एक, क्या मिल गया इक्वेशन मिल गया। इसको सॉल्व कर लेते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, three multiply by this total, तो three multiply by two x मतलब एक सेकंड रुक जाओ, इसको मैं ना एक स्टेप बढ़ा लेता हूँ। Three multiply by two x plus two, ठीक है, will be equal to one multiply by seven x plus two. क्या हो जाएगा, six x plus six is equal to seven x plus two. Six x को इधर लेके आ जाओ तो six x minus seven x is equal to two minus six, तो ये हो जाएगा minus x is equal to minus four. तो therefore x will be equal to minus x is equal to minus four, तो therefore x will be equal to four. तो हमको क्या पूछा था, find the Rehana present age. Present age Rehana का क्या माना है हमने, टू एक्स माना हुआ है, ठीक है, मतलब एक्स एक्चुअली कॉमन मल्टीपल है। तो प्रेजेंट एज रेहाना का क्या है, टू एक्स है, तो therefore therefore present age of Rehana, Rehana का जो प्रेजेंट एज है वो कितना है एक्चुअली टू एक्स है, तो टू का एक्स का वैल्यू पता है फोर है, तो two multiply by four is equal to eight year. तो रेहाना का प्रेजेंट एज कितना हो गया, एट ईयर्स। कितना सिंपल था, बोलो, एक मिनट लगता नहीं है और हम आंसर निकाल सकते हैं, तो आप लोग भी निकाल सकते हो, करेक्ट है। बस देखो ये तो हमारा रिवीजन चल रहा है, लेकिन मैं एक ही चीज वापस से बोलूंगा बार बार कि अगर आपको डिटेल पढ़ना है, जैसे कि यार मैंने तो गिने चुने एग्जांपल्स करा दिए प्रैक्टिस सेट के, मतलब क्योंकि रिवाइज करा रहा हूं, ऑलरेडी मैंने कराया है ना पूरा चैप्टर, ठीक है, तो आप अगर वो देख के ये देखोगे तो आपको डबल रिवीजन होगा, मजा आ जाएगा देख के। तो इसलिए मैं बोल रहा हूं ये सब चीज जरूर से फोकस कर लेना। नेक्स्ट है यहाँ पे प्रैक्टिस सेट 4.2 के कुछ एग्जांपल्स ले लेते हैं। देखो कंपेयर द फॉलोइंग, कंपेयर करने बोल रहा है, कभी भी दो साइड में दिया रहेगा, मतलब दो नंबर्स दिए रहेंगे, हो सकता है दो कुछ इक्वेशंस दिए हो, उसको कंपेयर करके दिखाना है। कंपेयर करने के लिए सबसे अच्छा तरीका क्या होता है मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले आपको क्या करना होता है, क्रॉस मल्टीप्लाई करना होता है। तो पहले मैं क्या करूंगा, फाइव मल्टीप्लाई बाय 121 करूंगा, इसका वैल्यू क्या आएगा देखो, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन होता है, वन कैरी, फाइव वन जा फाइव सिक्स, ठीक है, एक सौ इक्कीस को पांच से मल्टीप्लाई किया छह सौ पांच आया। फिर इसको इससे मल्टीप्लाई करो तो 17 मल्टीप्लाई बाय 18, ठीक है, तो 17 18 को मल्टीप्लाई करो तो करके देख लो यार, 18 मल्टीप्लाई बाय 17, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, फाइव कैरी, सेवन जा सेवन और ये ट्वेल्व हो गया, जीरो वन एट जा एट, वन वन जा वन, सिक्स जीरो थ्री, तीन सौ छह आ गया, करेक्ट है। तो अगर आप ये दोनों को कंपेयर करोगे, दोनों को कंपेयर करोगे तो मेरा 5 मल्टीप्लाई बाय 121 जो है वो 605 है, ठीक है, और 17 मल्टीप्लाई बाय 18 जो है वो 306 है। मतलब कहीं ना कहीं जो 5 मल्टीप्लाई बाय 121 है और जो 17 मल्टीप्लाई बाय 18 जो है, इन दोनों में, ये और इसमें, इन दोनों में बड़ा कौन है, बड़ा 605 वाला है, मतलब 5 मल्टीप्लाई बाय 121 वाला है, मतलब ये बड़ा वैल्यू है, ये वैल्यू बड़ा है, मतलब हमारा सिंबल क्या आएगा, ऐसा वाला आएगा। तो इसका मतलब हम लोग क्या बोल सकते हैं कि ये 5 अपॉन जो 18 था इस तरफ वाला, ये बड़ा होगा 17 अपॉन 121, और यही बेसिक रूल है कैलकुलेट करने का। खत्म कहानी, मिल गया आपको आपका कंपैरिजन कि यार ये वाला जो साइड है 5 अपॉन 18 बड़ा है 17 अपॉन 121 से, सिंपल है। <laughs> क्लियर है ना। सेम उसी प्रकार यहां पे आप देखो, इसको मल्टीप्लाई इससे कर लो तो 3 multiply by root five multiply by under root of one twenty five, इसको सॉल्व कर लो, आंसर आएगा आपका। तो देखो ये 3 तो बाहर ही है, अंडर रूट में ये 5 और 125 साथ में चले गए, तो 5 और 125 को कैसे लिख सकता हूं मैं, 25 मल्टीप्लाई बाय 5 जा, 25 5 जा 125 होता है। तो आप देखोगे अगर तो ये 5 5 जा मल्टीप्लाई हो रहा है ना, यहां पे देखो सॉल्व करता हूं मैं, यहां पे सॉल्व करता हूं, देखो क्या हो रहा है, थ्री तो पहले से ही बाहर है, ये फाइव अंडर फाइव मल्टीप्लाई हो जाएगा, फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, मतलब अंडर रूट में एक ट्वेंटी फाइव हो गया ये वाला, और एक ये फाइव मल्टीप्लाई बाय फाइव ये भी ट्वेंटी फाइव हो गया। तो इसका मतलब क्या है, एक तो थ्री पहले से ही बाहर है, ये ट्वेंटी फाइव का भी जो रूट आएगा फाइव आएगा, और ये ट्वेंटी फाइव का रूट भी फाइव आएगा, तो फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव, twenty five three seventy five, मतलब ये वैल्यू कितना आ रहा है सेवेंटी फाइव। मतलब थ्री रूट फाइव को one under root of one twenty five से मल्टीप्लाई किया तो सेवेंटी फाइव आया, ये एक पता चल गया। अब इसको इससे मल्टीप्लाई करो, यानी कि रूट सिक्सटी थ्री को मल्टीप्लाई करना है किससे, फाइव रूट सेवन से, ठीक है, करो मल्टीप्लाई, ये रूट सिक्सटी थ्री अंदर जाएगा रूट सेवन के साथ, फाइव बाहर है अकेला, ठीक है। तो देखो ये रूट सिक्सटी थ्री को कैसे लिख सकते हो, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री होता है, मतलब सिक्सटी थ्री को मैंने नाइन सेवन जा लिखा और ये सेवन तो पहले से ही है, ठीक है। अब यहां पे हम लोग क्या कर सकते हैं, ये फाइव पहले से ही बाहर है, देखो मैं फास्ट करा रहा हूं, थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा आप लोग को। ये नाइन को मैं कैसे लिख सकता हूं, नाइन को मैं थ्री मल्टीप्लाई बाय थ्री लिख सकता हूं, लेकिन जरूरत नहीं है, इसको मैं नाइन का नाइन ही लिखता हूं, ये सेवन मल्टीप्लाई सेवन को मैं फोर्टी नाइन लिख देता हूं, ठीक है। अब मुझे पता है ये फाइव पहले से ही बाहर है, ये नाइन का रूट बाहर निकलेगा, नाइन था ना अंदर, बाहर आएगा तो क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, स्क्वायर रूट निकल गया, ये फोर्टी नाइन था, फोर्टी नाइन का बाहर क्या आ जाएगा, सेवन आ जाएगा, तो फाइव थ्री फिफ्टीन, फिफ्टीन सेवन जाए एक सौ पांच, ये हो गया एक सौ पांच। अब यहां पे आप देखो, जब आपने इसको इसके साथ मल्टीप्लाई किया तो 75 आया, और इसको इसके साथ मल्टीप्लाई किया तो 105 आया। तो इससे मैं क्लियरली क्या बोल सकता हूं बताओ, इससे मैं एक चीज क्लियरली क्या बोल सकता हूं कि जो थ्री रूट फाइव को मैंने मल्टीप्लाई किया अंडर रूट ऑफ 125 से, और ये जो रूट सिक्सटी थ्री था इसको मैंने मल्टीप्लाई किया फाइव रूट सेवन से, तो ये दोनों में जब आपने कंपेयर किया, इसका वैल्यू और इसका वैल्यू में कंपेयर किया, बड़ा कौन है, जीत कौन रहा है, बड़ा ये है, इसका वैल्यू आया 105। मतलब जब हमने रूट सिक्सटी थ्री और फाइव रूट सेवन को मल्टीप्लाई किया तो 105 आया, मतलब ये बड़ा है, तो ये बड़ा है, मतलब सिंबल आपका कैसे आएगा, ऐसे आएगा। तो क्लियरली बोल सकते हैं कि ये जो चीज लिखी हुई है यहां पे थ्री रूट फाइव अपॉन ये जो फाइव रूट सेवन है, छोटा छोटा लिख रहा हूं मैं, ये इस प्रकार से सिंबल आ जाएगा, और ये root sixty three upon root one twenty five, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको कर लेना, ये आपका आ गया आंसर, खत्म कहानी। समझ में आ गया, सिंपल है ना फंडा, बहुत इजी होता है, बस आपको करना है। तो ऐसे कई सारे कंपैरिजन वाले एग्जांपल्स हमने करा रखे हैं, आप जरूर से जाके चेकआउट कर लेना, बहुत अच्छा लगेगा आप लोगों को, ठीक है। समझ में आ रहा है, आगे बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्या है, if A is to B is equal to three is to one and B is to C is equal to five is to one, then find the value of A cube upon fifteen. चलो चेक करते हैं क्या है ये। तो A by B का वैल्यू कितना दिया हुआ है, सबसे पहले देखो A by B, A by B, A is to B का वैल्यू दिया हुआ है थ्री is to one. इसको अगर आप देखोगे तो क्रॉस मल्टीप्लाई करके तो आपको मिल जाएगा A is equal to three B, A is equal to three B मिल गया। इसको चाहिए तो आप इक्वेशन नंबर वन मान लो। दूसरा क्या दिया हुआ है, बी बाय सी, यानी B is to C is equal to five is to one, यानी फाइव अपॉन वन। इसको कैलकुलेट कर लोगे तो B is equal to five C मिल गया। तो बी का वैल्यू फाइव सी है, तो ये बी के जगह पे मैं बी का वैल्यू फाइव सी डाल सकता हूं क्या, तो इसको मैं टू मान लेता हूं और मैं पुट करता हूं, put in one, one में पुट किया तो आपका जो ए था, a is equal to three b है ना, a is equal to three b है, तो बी का वैल्यू तो फाइव सी है, तो बी की जगह पे अगर मैं फाइव सी डाल दूं तो ये हो जाएगा फिफ्टीन सी, मतलब ए का वैल्यू एक नया मिल गया हम लोग को, इक्वेशन नंबर थ्री मान लिया, तो ए का वैल्यू मेरे पास थ्री बी भी आ गया, ए का वैल्यू फिफ्टीन सी भी आ गया, ठीक है। अब मैं क्या करता हूं, हमको निकालना है value of a cube upon fifteen b square b c, ठीक है, जो भी है लिखो इसको, तो a cube upon fifteen b square c, इसमें अगर मैं वैल्यू डालता हूं, ए के जगह पे क्या लिखूंगा फिफ्टीन सी, तो ए के जगह पे लिख दिया मैंने फिफ्टीन सी, तो फिफ्टीन सी का क्यूब है, तो फिफ्टीन सी का क्यूब मतलब fifteen c multiply by fifteen c multiply by fifteen c, cube मतलब वही होता है ना, ठीक है, ए क्यूब मतलब fifteen c multiply by fifteen c multiply by fifteen c, cube हो गया a cube upon fifteen multiply by b square, तो बी का वैल्यू क्या है मेरे पास, देखो बी का वैल्यू है फाइव सी, तो फाइव सी का स्क्वायर मतलब five c multiply by five c, ठीक है, और यहां पे एक सी अकेला है लास्ट में। अब देखो कुछ कैंसिल आउट हो रहा है क्या, आप देखोगे तो ये फिफ्टीन और ये सी, ये फिफ्टीन और ये सी, फिफ्टीन और ये सी मिला के एक फिफ्टीन सी को कट कर दिया, ठीक है। चाहिए तो मैं येलो मार्कर ले लेता हूं, आपको क्लियर दिखेगा, देखो, ठीक है, ये फिफ्टीन और ये सी मिलके एक फिफ्टीन सी को कट कर दिया, ये फाइव सी वन जा फाइव सी, फाइव सी थ्री जा फिफ्टीन सी, ये भी फाइव सी वन जा फाइव सी, फाइव सी थ्री जा फिफ्टीन सी, मतलब क्या हो रहा है आपके पास, ठीक है, आपके पास जो वैल्यू आ रहा है वो क्या आ रहा है, ये थ्री मल्टीप्लाई बाय थ्री, ठीक है, थ्री मल्टीप्लाई बाय थ्री आ रहा है, करेक्ट है, करेक्ट है कि नहीं दोस्तों, बिल्कुल परफेक्टली आ रहा है, परफेक्टली आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। हाँ, इसका भी क्यूब है, मैंने यहां पे लिखा नहीं, ये पूरे का भी क्यूब है, ठीक है, ये क्वेश्चन में ना ये पूरे का क्यूब है, मतलब इस पूरे का क्यूब, मतलब इस पूरे का क्यूब, मतलब इस पूरे का क्यूब, यानी कि ये हो जाएगा three multiply by three is equal to nine, और ये नाइन का क्यूब, तो नाइन क्यूब क्यूब मतलब nine multiply by nine multiply by nine, तो कितना होता है seven hundred and twenty nine, correct, यही होता है, करके देख लेना, eighty one multiply by nine, nine nine eighty one, eighty one nine seven twenty nine, आ गया आपका आंसर। देखो तो कितना बड़ा वैल्यू था ये a cube upon fifteen b square c का क्यूब, आपका वैल्यू आ गया सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन। कितना सिंपल है, आप बोलो आप कितना सिंपल है। तो ऐसे ही अलग अलग टाइप के एग्जांपल्स पूछे जाएंगे, आपको कुछ Ratio दिया रहेगा और आपको बोलेगा कि ऐसे ऐसे वैल्यू फाइंड करना है, आप इजीली फाइंड कर सकते हो, ट्रस्ट मी, बस अपने आप पे आप भरोसा रखो, ठीक है। और एक और चीज दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हमने ना कभी भी ना मेहनत से कमी नहीं की, मतलब मेहनत करने में हमने कभी भी कमी नहीं छोड़ी, हमने दिनों रात एक करके आपके लिए मेहनत करके पूरा सिलेबस अपलोड किया है, चाहे वो साइंस वन साइंस टू हो, मतलब आप जानते हो कि आपका वैसे एक ही बुक है साइंस का, लेकिन पूरे चैप्टर्स हमने पढ़ाए हुए हैं, इतने खतरनाक भयंकर चैप्टर्स थे, लेकिन फिर भी हमने डिटेल एनालिसिस के साथ आपको पढ़ाया हुआ है। साथ ही में मैथ्स वन मैथ्स टू सब चीज अगर आप देखोगे तो प्रैक्टिस सेट के most of the eighty to ninety percent examples हमने सॉल्व कराए हैं, ताकि यार आप लोग को प्रैक्टिस करने में बहुत आसानी हो सके। हमने प्रॉब्लम सेट के एग्जांपल सॉल्व कराए, कई सारे वीडियोस आपको सर्च करके तो आपको देखने मिल जाएंगे। हमने साइंस के एक्सरसाइज के कॉन्सेप्ट सॉल्यूशंस आपको प्रोवाइड किए, बीच बीच में कई सारे वीडियो हमने डाले थे। तो ये सब चीज हमने क्यों किया है, वो भी सब चीज फ्री में किया है दोस्तों, हर चीज हमने फ्री में डाले हैं यूट्यूब पे, ठीक है। लेकिन बस एक ही चीज मैं आपसे चाहता हूं कि यार आप हमें ऐसे ही सपोर्ट करो, क्योंकि अभी आप नाइन्थ से अगले साल ना टेंथ में जाने वाले हो, अगले साल मतलब इसी साल, अभी आपका कुछ दिन में पंद्रह बीस दिन के बाद आपका नाइन्थ का फाइनल पेपर कंप्लीट हो जाएगा और आप लोग टेंथ में ट्रांसफर हो जाओगे। तो मैं एक चीज आप लोग से बोलना चाहूंगा कि यार जैसे टेंथ में चले गए, मतलब नाइन्थ का फाइनल एग्जाम कंप्लीट कर लिया ना, पांच आठ दस दिन आराम कर लेना, रिलैक्स कर लेना, लेकिन दसवीं की पढ़ाई की शुरुआत कर देना। और दसवीं के लिए आप लोग के लिए तो जानते ही हो आप लोग कि दसवीं का हमने कितना बेहतरीन तरीके से दो दो तीन तीन बार पढ़ा के कंप्लीट किया और पूरा सिलेबस कंप्लीट है, plus LMR video available है, वन शॉट अवेलेबल है, उड़ान बैच कंप्लीटेड है, मतलब हर चीज प्रेजेंट है। तो आप लोग जब नाइन्थ एग्जाम दे दोगे ना तो टेंथ का पढ़ाई शुरुआत कर देना दोस्तों, क्योंकि जल्दी शुरुआत करोगे तो हो सकता है आप लोग का जल्दी प्रिपरेशन हो जाए, ठीक है। तो बस यही बोलना चाहूंगा, आप लोग के लिए ही हर चीज की मेहनत हो रही है, बस सपोर्ट बनाए रखना, प्यार बनाए रखना, हम आपके लिए ऐसे ही कंटिन्यूस मेहनत करते रहेंगे, ठीक है। चलेगा दोस्तों, आगे बढ़े। अगला क्या है एग्जाम्पल, चलो चेक करते हैं और कुछ है क्या। चलो ये भी क्वेश्चन देख लेते हैं, क्या है ये, x plus three upon x plus eleven, ratio में थे तो अपॉन लिख दिया, is equal to x minus two upon x plus one. देखो अब क्या करना है, एक्स का वैल्यू निकालना है, कुछ नहीं, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करो आंसर आ जाएगा। तो क्रॉस कर लो, एक्स प्लस थ्री और ये एक्स प्लस वन, ये क्या हो गए आपस में मल्टीप्लाई हो गए, डिवाइड बाय, डिवाइड क्यों करना है, सॉरी, is equal to कहां गया, is equal to ये एक्स माइनस टू और इसको मल्टीप्लाई हो जाएगा एक्स प्लस इलेवन के साथ, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, x multiply by x is x square plus three multiply by x is three x plus one multiply by x is one x plus three multiply by one is three is equal to x multiply by x is x square minus two x, ठीक है, और प्लस इलेवन एक्स और ये हो जाएगा माइनस ट्वेंटी टू। अब सॉल्व कर लो, ये एक्स स्क्वायर ये एक्स स्क्वायर कैंसिल, ठीक है, ये three x plus one x is four x plus three यहाँ पे बच रहा है, यहाँ पे minus two x plus eleven x यानी nine x minus twenty two, इसको इधर भेज दो तो ये हो जाएगा four x minus nine x और इधर पे माइनस ट्वेंटी टू था, इसको इधर भेज दो तो माइनस थ्री, तो ये हो जाएगा four x minus nine x यानी minus five x is equal to minus twenty five. तो therefore x will be equal to twenty five upon five, minus minus cut हो गया, ट्वेंटी फाइव अपॉन फाइव, तो देयरफॉर आपका एक्स का वैल्यू आ गया फाइव। कितना सिंपल था दोस्तों, दिखने में कितना हार्ड लगता है लेकिन होता सिंपल है, करेक्ट है, समझ में आ रहा है। थोड़ा फास्ट भी जा रहा हूं तो आप लोग थोड़ा कोऑपरेट कर लेना, और आप जब भी, भी लेक्चर वीडियो भी देखोगे, मतलब अगर आपको और डिटेल में जानना है, सब चीज आराम आराम से पढ़ना है, तो हमारे लेक्चर वीडियोस अवेलेबल है, हमने करा के रखे हैं। पिछले साल तो हमने कई सारे शॉर्टकट रिवीजन कराए थे, एससीआर वीडियो लॉन्च किया था पिछले साल, इस साल तो एलएमआर किया है आप लोग के लिए, लास्ट मोमेंट रिवीजन एकदम खतरनाक तरीके से। तो हर चीज हम लोग मेहनत कर रहे हैं दोस्तों। साथ ही में दसवीं का बोर्ड एग्जाम चल रहा है तो उनके लिए तो अलग मेहनत कर रहे हैं, मतलब आराम हो ही नहीं रहा है। और जैसे कि आप जानते हो, मैंने आपको डिस्कस किया था कि फैमिली में चीजें सही नहीं चल रही है, तबियत बहुत खराब चल रहा है, एज हो जाता है ना मम्मी पापा का, तो बहुत सारी चीजें मैनेज करनी पड़ रही है। तो मैं बहुत ज्यादा कभी कभी मेरे को फ्रस्ट्रेशन डिप्रेशन महसूस होता है दोस्तों, लेकिन फिर भी यहाँ पे खड़ा और आप लोग के लिए वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ सो that यार आप लोग के लिए कुछ काम आए। तो प्लीज इसी चीज के लिए सपोर्ट बनाए रखना, आप लोग की सपोर्ट की सख्त जरूरत है, जैसा कि आप जानते हो, ठीक है। आज हम लोग भले ही इलेवन लाख वन पॉइंट वन मिलियन पे बैठे हुए, लेकिन आगे भी हम लोग को ऐसे ही आगे जाना है, ठीक है। आप लोग का प्यार और सपोर्ट हम लोग को आगे लेके जाएगा और ऐसे ही हम आपको भी ऐसे ही कंसेप्चुअल नॉलेज देते रहेंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं फटाफट से और कुछ क्वेश्चंस ले लेते हैं। आप देखो प्रैक्टिस सेट 4.3 तक पहुंच गए हम लोग। इसमें भी बहुत सारे अलग अलग एग्जांपल्स आते हैं, जैसे इसमें ना प्रॉपर्टीज के बेस पे आते हैं, इन्वर्टेंडो, ठीक है ना, अल्टरनेंडो, कंपोनेंडो, डिविडेंडो, कंपोनेंडो डिविडेंडो साथ में हो गया, तो ऐसे कई सारे इस प्रकार के एग्जांपल्स आते हैं। तो चलो फटाफट से चेकआउट कर लेते हैं, आप लोग बिल्कुल अच्छी तरीके से ध्यान देना जो मैं आप लोग को बताने जा रहा हूं, बहुत मजेदार चीज है ये चीज, ठीक है। तो एकदम अच्छी तरीके से इसको पढ़ेंगे। चलो सबसे पहले क्वेश्चन क्या बोल रहा है, if a by b is equal to seven by three find the value of this value. तो सबसे पहले तो हम लोग को ए बाई बी का वैल्यू दिया हुआ है, तो a by b is equal to seven by three लिखा हुआ है, ठीक है। ए बाई जो बी है वो आपको क्या दिया हुआ है, सेवन बाय थ्री दिया हुआ है। अब मुझे एक्चुअल में आप देखोगे यहाँ पे इसका वैल्यू निकालना है, लेकिन ये ए जो है ना, ये ए स्क्वायर है, बी जो है बी स्क्वायर है, मतलब कहीं ना कहीं मुझे क्या करना पड़ेगा, इसका स्क्वायर करना पड़ेगा। तो मैं क्या करता हूँ, ये दोनों का ना स्क्वायर ले लेता हूँ, taking square root, taking square both side. तो जब स्क्वायर ले लूंगा तो ये बन जाएगा ए स्क्वायर, ये बन जाएगा बी स्क्वायर, और ये हो जाएगा फोर्टी नाइन अपॉन ये हो जाएगा नाइन। इतना समझा आप लोग को, ठीक है। लेकिन मुझे ना ए स्क्वायर तो मिल गया, बी स्क्वायर तो मिल गया, ठीक है, लेकिन मुझे साथ में ना ए के साथ टू चाहिए, बी के साथ थ्री चाहिए। तो मैं क्या करता हूं ना, इन दोनों को ना ए के साथ टू मल्टीप्लाई करता हूं, बी के साथ थ्री मल्टीप्लाई करता हूं। तो A square upon B square तो है, मतलब मैं मल्टीप्लाई करूंगा, ए के साथ मुझे क्या चाहिए टू और बी के साथ क्या चाहिए थ्री चाहिए। तो मैं ए स्क्वायर के साथ टू मल्टीप्लाई कर रहा हूं, बी स्क्वायर के साथ थ्री मल्टी, मतलब क्या कर रहा हूं, in short two by three multiply कर रहा हूं। तो यहां पे जो फोर्टी नाइन अपॉन नाइन है, इसके साथ भी करना पड़ेगा ना टू बाई थ्री मल्टीप्लाई, तभी तो बैलेंस होगा। अगर मैंने left hand side two by three multiply किया है तो राइट हैंड साइड भी टू बाई थ्री मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि यहां मल्टीप्लाई करूंगा तो इसका वैल्यू फर्क पड़ेगा, तो उसको बैलेंस करने के लिए टू बाई थ्री यहां पे भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। इतना समझ में आ गया। अब चेक करो हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, फटाफट से फटाफट से क्या करो, चेक करो। तो ये हो जाएगा two A square upon three B square हो गया, ये is equal to, ये फोर्टी नाइन टू होता है नाइनटी एट, नाइन थ्री होता है ट्वेंटी सेवन, तो ये हो गया नाइनटी एट अपॉन कितना हो गया ट्वेंटी सेवन, माफ करना थर्टी सेवन लिख दिया गलती से, कितना होता है ये ट्वेंटी सेवन होता है, तो नाइनटी एट अपॉन ट्वेंटी सेवन। अब मुझे एक बात बताओ, थोड़ा सा लॉजिक बताओ, थोड़ा सा लॉजिक बताओ, ये three A square upon three, two A square upon three B square is equal to ninety eight upon twenty seven है। मुझे ऐसा बनाना है two A square plus three B square, मतलब ये वैल्यू ऊपर वाला वैल्यू नीचे वाले के साथ प्लस होना चाहिए, ठीक है, और नीचे में ये वाला वैल्यू उसके साथ माइनस करना चाहिए। तो आपको याद होगा एक प्रॉपर्टी है कंपोनेंडो डिविडेंडो प्रॉपर्टी, तो हम लोग लगाएंगे बाय कंपोनेंडो डिविडेंडो। क्या बोलता है कंपोनेंडो डिविडेंडो प्रॉपर्टी, एक बार ऊपर वाला नीचे वाले के साथ प्लस होगा, फिर नीचे एक बार ऊपर वाला नीचे के साथ माइनस होगा। मतलब ये जो नीचे ऊपर जो टू ए स्क्वायर दिख रहा है, ये नीचे वाला यानी थ्री बी के स्क्वायर के साथ प्लस होगा, और वैसे ही एक बार वो माइनस होगा। तो अगर ये लेफ्ट हैंड साइड वाला अगर हो रहा है तो वैसे ही राइट हैंड साइड वाला भी होगा, मतलब 98 एक बार नीचे के ऊपर के साथ प्लस होगा और एक बार, यार मैं बार बार 37 क्यों लिख रहा हूं, 27 के साथ प्लस होगा और एक बार माइनस होगा, ठीक है। तो चलो सॉल्व कर लेते हैं। ये तो हो गया two A square plus three B square upon two A square minus three B square. हमको इसका ही वैल्यू चाहिए ना, देखो ये आ रहा है, तो ये जो कैलकुलेट कर लोगे तो 98 प्लस 27 कर लो, ये हो जाएगा 125 अपॉन 98 माइनस 27 कर लो, 98 में से 27 माइनस कर लो, कितना आता है, 98 माइनस 27 गया सेवेंटी वन, ठीक है, तो 71 आ गया, तो 125 अपॉन 71 आ गया। इससे छोटा और कुछ नहीं हो सकता, मतलब कोई भी टेबल में हम लोग कट नहीं कर सकते, इसको छोटा नहीं हो सकता। तो it is the last value, तो हमारा डायरेक्ट आंसर आ गया, मतलब two A square plus three B square upon two A square minus three B square is equal to one twenty five ratio seventy one. This is your final answer. खत्म कहानी। कितना इजीली हमने निकाल दिया, देखो this is the final step. And ऐसे क्वेश्चंस बहुत बार पूछे गए हैं अलग अलग तरीके से। आज यहाँ पे ये पूछा हुआ है, इसके जगह पे कुछ और पूछेगा, लेकिन लॉजिक जो होगा वो सेम सेम होगा। लॉजिक मतलब क्या बोलता है कि ये कैसा दिख रहा है उसके हिसाब से आप बना लो और कंपोनेंडो डिविडेंडो लगा दो, आपका आंसर आ जाएगा। यही सब एग्जांपल्स पूरे प्रैक्टिस सेट 4.3 में भरे पड़े हैं और कई सारे एग्जांपल्स हमने सॉल्व करा है। आप हमारे एक्सरसाइज 4.3 के वीडियो जाके चेक कर लो, ठीक है। क्लियर, समझ में आ गया? आगे बढ़े, चलो अगले क्वेश्चन पे जाते हैं। और भी क्या क्वेश्चन है हमारे पास, चलो चेकआउट कर लेते हैं, ठीक है, फटाफट से। अब ये आ गया if 15 a square plus four b square upon 15 a square minus four b square equal to 40, मतलब ये दे के रखा है उन्होंने एक Ratio और हमें इसका वैल्यू निकालना है। तो चलो, तो सबसे पहले देखो यहाँ पे कहीं पे भी ए बाई बी का वैल्यू नहीं लिखा हुआ है, ए अपॉन बी का या फिर ए, ए Ratio बी का वैल्यू नहीं पता है। तो सबसे पहले मैं ए Ratio बी का जो वैल्यू है वो कैलकुलेट करूंगा, ठीक है। तो ए Ratio बी का वैल्यू कैसे कैलकुलेट करेंगे, ठीक है, चलो चेक करते हैं, चलो चेक करते हैं फटाफट से कैसे चेक कैलकुलेट करेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास ये जो वैल्यू है, ठीक है, अगर आप देख पा रहे हो ये जो वैल्यू है 15 a square plus four b square upon 15 a square minus four b square. अगर आप इसको चेकआउट करोगे, अगर आप ध्यान से देखोगे, अगर इसी में मैं हमारा कंपोनेंडो डिविडेंडो लगा दूं, मतलब इन शॉर्ट क्या हो जाएगा, that is this plus this हो जाएगा ऊपर में, तो this plus this कर लो, that is 15 a square minus four b square, मतलब this plus this हो गया, ऊपर वाला नीचे के साथ प्लस हो गया, वैसे ये ऊपर वाला नीचे वाले के साथ एक बार क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो मैंने इसमें क्या लगा दिया, कंपोनेंडो डिविडेंडो लगा दिया, तो ये हो जाएगा 47 प्लस 7 और नीचे हो जाएगा 47 माइनस 7। सिंपल, मैंने क्या लगा दिया, कंपोनेंडो डिविडेंडो लगा दिया, मतलब इसी को लेके मैं सॉल्व कर रहा हूं। अब आप देखो कुछ कैंसिल आउट हो रहा है क्या मेरे पास, देखो, ठीक है, इधर इक्वल नहीं आएगा, बीच में ऑलरेडी इक्वल है। तो देखो यहाँ पे तो ये हो जाएगा, देखो ये प्लस फोर बी स्क्वायर, ये माइनस फोर बी स्क्वायर, ये क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो ये फिफ्टीन प्लस फिफ्टीन ये कितना हो जाएगा, थर्टी ए स्क्वायर, ठीक है, यहां तक समझा, ये हो जाएगा आपका थर्टी ए स्क्वायर। नीचे अगर आप देखोगे तो फिफ्टीन ए स्क्वायर और ये माइनस फिफ्टीन ए स्क्वायर, ये वाला ये वाला कैंसिल हो जाएगा और ये माइनस फोर बी, ठीक है, माइनस फोर बी स्क्वायर और ये आपका क्या हो जाएगा, माइनस फोर बी स्क्वायर, ठीक है ना, that is कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा, ठीक है, that is nothing but eight b square, ठीक है, ये कितना हो जाएगा, एट बी स्क्वायर। तो थर्टी ए स्क्वायर अपॉन, ठीक है, thirty a square upon eight b square हो रहा है, और ये forty seven plus seven fifty four होता है, और ये हो जाएगा फोर्टी, फिफ्टी फोर अपॉन forty. यहां तक समझ में आ गया होगा आप लोग को, फिफ्टी फोर अपॉन फोर्टी। अब यहां पे मैं क्या कर सकता हूं, यहां पे हम लोग कुछ जुगाड़ कर सकते हैं क्या। चलो अगर मुझे ए का वैल्यू चाहिए, A square upon B square का मैं ऐसे ही रखता हूं, A square upon B square को मैंने ऐसे ही रखा, ठीक है। अब देखो ये 54 अपॉन 40 तो पहले से ही है यहाँ पे, लेकिन ये जो ए स्क्वायर के पास जो 30 था ना, इसको इसके पास भेज दूंगा तो क्या हो जाएगा, मतलब ये 30 अपॉन 8 जो सेपरेट कर दिया मैंने, A square upon B square को सेपरेट और 30 अपॉन 8, तो ये इसके पास जाके क्या हो जाएगा, ये 8 अपॉन 30 हो जाएगा, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, 8 अपॉन 30 हो जाएगा। तो चलो दोनों को मल्टीप्लाई कर लो, मल्टीप्लाई करो, देखो सिक्स फाइव जा थर्टी, सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर, ठीक है, करेक्ट है। तो नाइन एट जा सेवेंटी टू अपॉन सेवेंटी टू, ठीक है ना। यहाँ पे चेकआउट करते हैं हम लोग क्या आ रहा है हमारे पास, एट वन जा एट, एट फाइव जा फोर्टी, करेक्ट। तो देखो थोड़ा कंफ्यूजन आपको लग रहा होगा, लेकिन मैं थोड़ा सिंप्लीफाई कर देता हूं फिर से। ये ऊपर नाइन बचा है, मल्टीप्लाई बाय वन मतलब नाइन, ये फाइव मल्टीप्लाई बाय फाइव यानी कि ट्वेंटी फाइव। अब मुझे A square by B square का नहीं, ए और बी का वैल्यू चाहिए, तो A by B is equal to under root of square चला जाएगा ये, तो ये नाइन बन जाएगा थ्री, ट्वेंटी फाइव बन जाएगा फाइव। तो हमें मिल गया ए बाय बी का वैल्यू, जो हम लोग को नहीं दिया था, तो हमने ए बाय बी का value three by five calculate कर लिया। तो एक बार आपको ए बाय बी मिल गया तो आपका आसान हो गया सब चीज। कैसे आसान हो गया, चेकआउट कर दो यहाँ पे, कैसे आसान हो गया देखो मैं बताता हूँ। थोड़ा मैं कलर चेंज करता हूँ यहाँ पे, ये लेता हूँ। एक बार आपको ए बाय बी मिल गया है ना, अब मुझे पता है कि यहाँ पे ए है यहाँ पे बी है, मतलब सिंपल सी बात है, तो ए के साथ सेवन चाहिए, तो ए बाय बी जो आपके पास है, तो ए के साथ आपको सेवन चाहिए और बी के साथ आपको थ्री चाहिए, मतलब सेवन बाय थ्री के साथ मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो थ्री बाय फाइव है राइट हैंड साइड में, जैसे आपने इसको सेवन बाय थ्री से मल्टीप्लाई किया, वैसे थ्री बाय फाइव को भी आपको सेवन बाय थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा बैलेंस करने के लिए, ठीक है। तो ये हो जाएगा सेवन ए, नीचे हो जाएगा थ्री बी, ठीक है, correct, is equal to three seven जा ट्वेंटी वन अपॉन फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन। ये आपको समझ में आ गया। अब सेम यहां पे भी हम लोग क्या लगा सकते हैं दोस्तों, बताओ मुझे, जो हम लोग कंपोनेंडो डिविडेंडो है वो यहाँ पे लगा सकते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, बाय, यहाँ पे लिखता हूं, चलो कोई बात नहीं, यहाँ पे मैं डायरेक्ट लिखता हूं, तो यहाँ पे लिखता हूं मैं seven A plus three B upon seven A minus three B हो गया, और ये भी twenty one plus five upon twenty one minus five हो गया। ये कैसे आया, बाय कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो, मैं शॉर्टकट लिख रहा हूं, आप लोग पूरा पूरा लिखोगे, बाय कंपोनेंडो डिविडेंडो, ठीक है। तो ये seven A plus three B upon seven A minus three B जो था इज इक्वल टू, ये twenty five plus five, twenty one plus five कितना हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी वन में से फाइव क्या कितना बचेगा सोलह, तो ट्वेंटी सिक्स बाय सोलह। हमको चाहिए ऊपर माइनस नीचे प्लस, तो उल्टा घुमा दो तो उल्टा घूम जाएगा, तो कैसा दिखेगा seven A minus three B और नीचे आ जाएगा आपका seven A plus three B, तो ये भी उल्टा हो जाएगा, तो ये हो जाएगा सिक्सटीन अपॉन ट्वेंटी सिक्स। इसको आप कैंसिल आउट करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, ठीक है, करेक्ट है कि नहीं, करेक्ट है, सही जा रहे हैं कि नहीं। हम लोग यहाँ पे कुछ चीजें ले रहे हैं, तो three by five, three by five बिल्कुल आया, सेवन बाय थ्री से मल्टीप्लाई किया तो कितना आ जा रहा है, सेवन बाय थ्री से मल्टीप्लाई करने के बाद seven A upon three B, ठीक है, सेवन प्लस फाइव, हाँ तो ये हो जाएगा ना थ्री बाय सेवन, करेक्ट है।
चलो कोई बात नहीं, ठीक है। तो ये कर लो, आपका कितना आ रहा है, एट टू जा नहीं, टू एट जा सिक्सटीन, टू थर्टीन जा एट बाई थर्टीन के आसपास कुछ आएगा। तो ये कैलकुलेट कर लेना, इसमें चेकआउट एक बार कर लेना आप लोग, ठीक है। क्लियर हो गया ये चीज, समझ में आ गया। तो देखो ऐसे ही आपको सॉल्व करना है, लगभग आपका आंसर ऐसे ही आ जाएगा। छोटा मोटा अगर कंफ्यूजन रहे तो मुझे कमेंट करके बता देना, I will try to resolve, ठीक है। लगभग ऐसे ही आंसर आ रहा है हमारा, और कुछ तो दिक्कत मुझे लग रहा नहीं है, ठीक है ना। हाँ हाँ, ये देखो, ये यहाँ पे मैं एक गड़बड़ कर सकता था, ये इसको मैं रिजॉल्व करता हूँ। यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, ठीक है, यहाँ पे एक बार चेकआउट कर लेना आप लोग, ठीक है। यहाँ पे एक बार देख लो सब लोग, थोड़ा सा मुझे जो कंफ्यूजन हो रहा था, मैंने एक्चुअली गड़बड़ क्या की, गड़बड़ नहीं एक्चुअली सही है, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन अपॉन फाइव थ्री जा फिफ्टीन होता है ना, इसको मैं छोटा कर सकता था, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, मतलब सेवन अपॉन फाइव आ रहा था मेरा। तो आप सेवन बाय फाइव लेके चालू चालू करोगे तो seven plus five upon seven minus five हो जाएगा, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व अपॉन टू, बराबर ना। तो कितना बचेगा ट्वेल्व अपॉन टू के हिसाब से, ये हो जाएगा टू बाय ट्वेल्व, यानी कि ये हो जाएगा, एक मिनट, टू बाय ट्वेल्व हो जाएगा, तो ये हो जाएगा वन अपॉन सिक्स, तो वन अपॉन सिक्स आएगा, मतलब seven A minus three B upon seven A plus three B is equal to one upon six, यानी वन रेस टू सिक्स आएगा। अब हमारा करेक्ट आंसर आ रहा है। ये हमने ना इसको सिंप्लीफाई नहीं किया, तो, तो आप कर सकते हो, नहीं भी करोगे तो आपका कहीं ना कहीं थोड़ा सा मिस्टेक हो रहा था, लेकिन answer will be the correct, ठीक है। वन अपॉन टू आ रहा था आपका, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलो नेक्स्ट पेज आते हैं, जो कि एक हमारा आखिरी क्वेश्चन है, इसको भी फटाफट करा लेता हूं, फिर आज का लेक्चर को एंड करेंगे। देखो क्या दिया हुआ है, आ, ये रूट में है, देखो ये इंपॉर्टेंट बहुत क्वेश्चन है, आ सकता है एग्जाम में। ये रूट फोर एक्स प्लस वन, ये x plus three upon under root of four x plus one minus x plus three is equal to four upon one. अब इसको मैं कैसे कर सकता हूँ, चेकआउट करो। मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे डायरेक्टली कंपोनेंडो डिविडेंडो लगा देता हूँ, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, बाय कंपोनेंडो डिविडेंडो, क्यों लगा रहा हूँ, चेकआउट करो आप लोग, क्यों लगा रहा हूँ। देखो ये क्या हो जाएगा, ये पूरा इसके साथ प्लस हो जाएगा और एक बार इसके साथ माइनस हो जाएगा अपॉन में। तो देखो ये क्या हो जाएगा, under root of four x plus one, ये plus under root of x plus three तो था ही, ये पूरा इसके साथ प्लस हो जाएगा, जो कि नीचे वाला वैल्यू है, क्या हो जाएगा under root of four x plus one minus under root of x plus three, ये हो जाएगा प्लस में, और इसी के नीचे आ जाएगा माइनस में, यानी कि under root of four x plus one plus under root of x plus three whole minus किसके साथ, under root of four x plus one minus under root of x plus three के साथ, ठीक है। और ये इज इक्वल टू, यहां पे भी कंपोनेंट डिविडेंड लगेगा, तो four plus one upon four minus one. अब देखो सॉल्व कैसे होगा, ये यहाँ पे आप देखोगे तो ये under root of x plus three, x plus three, ये कैंसिल आउट हो जाएंगे यहाँ पे माइनस प्लस में, तो हम अपने पास क्या बचेगा, under root of four x plus one under root of four x plus दो बार है, तो ये हो जाएगा two under root of four x plus one. ये समझा। नीचे नीचे आप देखोगे, नीचे आप लोग देखोगे तो यहां पे कैंसिल आउट क्या हो रहा है, ये minus four root x plus one है और ये प्लस फोर एक्स प्लस वन है, तो हमारा ये माइनस ये माइनस मिलके प्लस बना लेंगे, तो ये Under root of x plus three, ये प्लस हो जाएगा ना, माइनस माइनस प्लस, तो under root of x plus three plus under root of x plus three मतलब two time under root of x plus three is equal to ये four plus one five upon four minus one three. यहां तक समझ में आएगा कितना सिंपल हो गया। ऊपर नीचे टू टू कैंसिल, क्या बच रहा है under root of four x plus one under root of x plus three. अब मैं क्या करता हूं यहाँ पे taking square both side, squaring कर रहा हूं मैं, स्क्वायर बोथ साइड, मैंने दोनों साइड स्क्वायर कर दिया, तो क्या मिलेगा मुझे, ये स्क्वायर रूट चला जाएगा, तो ये बनेगा फोर एक्स प्लस वन, ये नीचे बचेगा x plus three is equal to, इसका स्क्वायर कर दो, ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, हो जाएगा नाइन। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, आपका आंसर आ जाएगा, खत्म कहानी। देखो फटाफट से कर लेते हैं, ये nine multiply by this value, तो नाइन को इससे मल्टीप्लाई करो तो nine multiply by four x plus one बीच में इक्वल हो जाएगा, और twenty five multiply by x plus three, ठीक है, twenty five multiply by x plus three करके देखो फटाफट, नाइन फोर जो thirty six x plus nine is equal to twenty five x plus seventy five, x x को साथ में रखो, ट्वेंटी फाइव इधर आ जाएगा तो thirty six minus twenty five x will be equal to seventy five, nine इधर आ जाएगा माइनस नाइन हो जाएगा, थर्टी सिक्स में से ट्वेंटी फाइव माइनस करो तो कितना बच रहा है इलेवन एक्स बचेगा, सेवेंटी फाइव में से नाइन गया कितना बचेगा सिक्सटी सिक्स, ठीक है, तो eleven x is equal to sixty six, therefore x will be equal to sixty six upon eleven, तो देयरफॉर आपको एक्स का वैल्यू मिल गया इलेवन सिक्स सिक्सटी सिक्स, एक्स का वैल्यू सिक्स आ गया। हमको पूछा क्या था, कुछ पूछा था क्या इसमें, आपको क्या करना था, बस आपको एक्स का वैल्यू निकालना था, तो आप आराम से एक्स का वैल्यू सिक्स निकाल निकाल लिया आपने, करेक्ट है, बिल्कुल सही, कोई प्रॉब्लम यहां तक कुछ भी टेंशन वाली बात नहीं होगी, ठीक है ना। तो वापस से मैं क्रॉस चेक कर लेता हूं, हाँ सॉल्व द फॉलोइंग करना था, मतलब आपको एक्स का वैल्यू निकालना था, तो आपने बिंदास जो है वो एक्स का वैल्यू जो है वो कैलकुलेट कर लिया, तो कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है यहाँ तक, समझ में आ गया। तो ऐसे ही हमने कुछ प्रैक्टिस सेट वन इसका 4.1, 4.2, 4.3 के जो मेन मेन एग्जांपल्स इंपॉर्टेंट वाले थे वो मैंने करा दिए हैं। अब इसका एक और पार्ट बनाऊंगा मैं, क्योंकि चैप्टर बड़ा है, Ratio and Proportion चैप्टर बड़ा है, तो मैं एक और पार्ट बनाऊंगा क्योंकि ऑलरेडी बहुत बड़ा वीडियो बन चुका है, तो एक और पार्ट मैं बनाऊंगा, उस पार्ट में आपको मैं सिखाऊंगा कि जो प्रैक्टिस सेट 4.4 है, 4.5 है, उसमें किस टाइप के एग्जांपल्स है, और ये एक और लेक्चर में ये पूरा चैप्टर का रिवीजन LMR कंप्लीट हो जाएगा। फिर उसके आगे जो जो चैप्टर है उसको भी फटाफट लाके आपको हर एक चीज प्रोवाइड कर दूंगा। लेकिन बस एक ही रिक्वेस्ट है आपसे, जैसा मैंने बोला कि आपको अपने सभी दोस्तों को नाइन्थ स्टैंडर्ड के जितने भी आपके फ्रेंड्स है, रिलेटिव्स है, स्कूल में, कॉलेज में, क्लासेस में, हर जगह ये वीडियो को शेयर कर देना और बोलना LMR Revision चालू हो गया JR Tutorials पे, देख लो आके, नहीं तो मिस कर दोगे तो बहुत ज्यादा चीजें की कमी हो जाएगी यार, हो सकता है प्रॉब्लम हो जाए। तो यार देखो लेक्चर बाय लेक्चर वीडियोस तो है ही, साथ में ये भी वीडियोस है, तो प्लीज देखते रहो, अच्छे से पढ़ाई करते रहो। All the very best for exam, अच्छे से पढ़ते रहो। हम तो है ही आपके लिए, पूरा वीडियो रिकॉर्ड करके अपलोड करके रख चुके हैं, अब आपकी बारी है, आप लोग पढ़ाई करते रहो, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट करके जरूर से बता देना। वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना, और अगर पहली बार आए हो चैनल पे तो यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.